Hi guys, welcome to this my channel में आपका स्वागत है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो देखने के लिए बेल आइकन की घंटी को दबाएँ। दोस्तों, आज हम आपके सामने जिस पौधे और फूल को दिखा रहा हूँ, उसे तो शायद आप सभी लोग देखे होंगे और पहचानते होंगे। अगर नहीं जानते तो पहचान लीजिए। इस पौधे का नाम भी जान लें। इसे बोगन बेलिया के नामों से जाना जाता है। बसंत ऋतु के आगमन के साथ चारों तरफ़ फूल ही फूल नज़र आते हैं। बसंत ऋतु को फूलों का मौसम कहा जाता है, क्योंकि इस समय दुनिया में अधिकतर फूल खिलते हैं। बोगनबेलिया इन्हीं फूलों में से एक है। इसको हम घरों के बाहर बाग बागीचों में एक सजावटी बेल के रूप में देखते हैं। इसमें कांटे होने की वजह से कुछ लोग इसे जंगली भी मानते हैं। इसके फूल सफ़ेद, लाल, गुलाबी, बैंगनी व नारंगी रंग के होते हैं। जब बोगनवेलिया के लते पर फूल खिलते हैं तो उनमें पत्ते का फूल ही फूल दिखाई पड़ते हैं। सॉरी, पत्ते कम फूल ही फूल दिखाई पड़ते हैं, जो बेहद मनमोहक होते हैं। इन फूलों में खुशबू नहीं होती है तथा कुछ लोग इसको कागज़ के फूल के नाम से भी जानते हैं। बोगनबेलिया लता प्रजाति का पौधा है। यह जानकर आपको हैरानी होगी कि बोगनबेलिया न सिर्फ़ एक सजावटी फूल या पौधा है जो हमारे बागीचों की खूबसूरती बढ़ाती है, बल्कि इसके साथ ही एक औषधीय पौधा भी है। बोगनबेलिया देखने में जितना सुंदर है, उतना गुणकारी भी है। बोगनबेलिया का पौधा आयुर्वेद में खांसी, दमा, पेचिश, पेट या फेफड़े के तकलीफों को जैसी समस्या में उपयोग में लाया जाता है। खांसी जैसी समस्या हो, होने पर बोगनबेलिया खांसी की समस्या से छुटकारा दिलाती है। बोगनबेलिया और दालचीनी को पानी में तब तक गर्म करें जब तक कि यह उबाल कर आधा ना हो जाए। अब इसके काढ़े या चाय में शहद या मिश्री मिलाकर पीने से गले को आराम मिलता है। खांसी की समस्या इसके काढ़े को पीने से दूर होती है। यदि किसी को आँखों से जुड़ी कोई समस्या होती है, आँखों में लालिमा हो गया हो, आँखों की सूजन हो, मोतियाबिंद की समस्या हो, आँखों से कम दिखाई देता हो, आँखों की कोई समस्या उसको भी दूर करती है। आँखों के लिए इसके एक गुच्छे फूल तोड़ लें। एक गुच्छे में बारह से तेरह कलियाँ होती हैं। इसका चाय बना लें। जैसे आप सुबह चाय बनाते हैं पीने के लिए उसी तरह से बनाएं। चाय पत्ती की जगह इस बोगनबेलिया को डालें। आँखों से जुड़ी हर समस्या, आंखें लाल हो, सूजन हो, कोई समस्या हो, मोतियाबिंद रोशनी को बढ़ाएगी। अगर आपको चश्मा लगता है तो यकीन माने आपका चश्मा उतर जाएगा। मोतियाबिंद की समस्या कब होती है? जब आपके आँखों के आंसू, आँख गीलापन रहता है, वह सूख जाती है। यह इसलिए सूखता है अगर आपके आँखों में एक एंजाइम पाई जाती है जिसका नाम लाइजोजाइम होती है। अगर मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। आदाब, नमस्कार, Desi Ayurved.